दोस्तों ये है Choliv Syrup. आज हम जानेंगे Choliv Syrup के बारे में, जैसे इसमें इंग्रेडिएंट क्या है, सारे इंग्रेडिएंट्स के फ़ायदे क्या-क्या है, Choliv Syrup लेने पर इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसे लेने से हमें इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। दोस्तों ये सब जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं, तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, Choliv Syrup एक दवा है, एक मेडिसिन है। इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मैं ऐसी कोई भी दवा सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, मेरा मकसद, मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। इसे कैसे लेना है, कब लेना है, किस अवस्था में, कौन सी हेल्थ कंडीशंस में लेना है, ये आप डिसाइड नहीं कर सकते। कोई भी दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel. This is Aamir and you watching Healthcare And Medicines. दोस्तों Choliv Syrup क्या है ये जानने के लिए इसमें शामिल इंग्रेडिएंट की जानकारी बहुत ज़रूरी है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं इसके इंग्रेडिएंट के बारे में। दोस्तों Choliv Syrup में दो तरह की इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है, साइप्रोहेप्टाडिन और ट्राइकोलिन साइट्रेट। आइए सबसे पहले जानते हैं साइप्रोहेप्टाडिन के बारे में। दोस्तों साइप्रोहेप्टाडिन एक एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन है जो आपको एलर्जी के सिम्टम्स जैसे बहती नाक, आंखों में पानी आना, बार-बार छींक आना, आंखों में खुजली होना या शरीर के किसी हिस्से में खुजली होना, पित्ती होना या पित्ती जैसी एलर्जिक रिएक्शन होने जैसी समस्याओं में डॉक्टर इसे सजेस्ट करते हैं। दोस्तों कई तरह की एलर्जिक रिएक्शन होने पर एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन दिया जाता है ताकि उस एलर्जिक रिएक्शन को दबाया जा सके या उसे ठीक किया जा सके। दोस्तों कई बार देखा गया है कि साइप्रोहेप्टाडिन मेडिसिन लंबे समय तक यूज़ करने पर आपको एलर्जी सिम्टम्स धीरे-धीरे कम होने लगते हैं और कई पेशेंट्स को तो एलर्जिक रिएक्शन जड़ से ही ठीक हो जाता है। इसलिए इसे लंबे समय तक लेने से आपकी एलर्जिक प्रॉब्लम भी ठीक हो सकती है, लेकिन इसे डॉक्टर की सलाह से लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। अब आइए बात करते हैं ट्राइकोलिन साइट्रेट के बारे में। दोस्तों ट्राइकोलिन साइट्रेट के बारे में जानें तो ये लीवर के कोशिकाओं में लिपोट्रोपिक एक्शन को बढ़ावा देता है। ये फैट और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी मदद करता है। दोस्तों ट्राइकोलिन साइट्रेट लीवर को प्रोटेक्ट करता है और हानिकारक वसा से और फैट से लीवर को साफ रखता है। दोस्तों लीवर में कई बार फैट जम जाने से ही फैटी लीवर जैसी बीमारी होती है और ऐसी बीमारियों की रोकथाम के लिए भी ट्राइकोलिन साइट्रेट बहुत फ़ायदेमंद है।
दोस्तों, अगर Choliv Syrup के बारे में जानें तो डॉक्टर इसे अलग अलग हेल्थ कंडीशंस में सजेस्ट करते हैं, जैसे पाचन शक्ति का कमज़ोर होना, Bhukh Na लगना, मौसमी एलर्जी होना, सीजनल एलर्जी होना, अस्थमा का रोग होना, पित्ती होना, फोड़े होना, छाले होना या रूमेटॉइड आर्थराइटिस जैसी बीमारियों में भी कभी-कभी Choliv Syrup सजेस्ट की जाती है। इसके अलावा पेन, अल्सर का पेन होना, अल्सर होना, अधकपारी जैसी माइग्रेन अटैक होना, नाक का बहना, साइनस प्रॉब्लम होना। इसके अलावा Choliv syrup allergic reaction to blood और प्लाज्मा जैसी समस्या में भी दिया जा सकता है। दोस्तों, बहुत सारे हेल्थ कंडीशंस में डॉक्टर इसे सजेस्ट करते हैं, ये डॉक्टर पर डिपेंड करता है, वो आपकी बीमारी देखकर ही आपको Choliv Syrup सजेस्ट करें। दोस्तों, Choliv Syrup डॉक्टर की देखरेख में ही लेना चाहिए क्योंकि ये एक दवा है और इसका कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी आपको हो सकता है। तो आइए जानते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है। दोस्तों, अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानें, Choliv Syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानें तो Choliv Syrup लेने पर चिड़चिड़ापन महसूस होना, बीमार महसूस होना, चक्कर आना, उलझन रहना, कंसंट्रेट नहीं कर पाना, बेचैनी लगना, नींद ज़्यादा आना या नींद जैसा लगना, हमेशा उबासी लगना, थका थका सा महसूस होना या इसके अलावा दोस्तों एक बात और ख्याल रखें कि अगर आप कोई मशीन का काम करते हैं या ड्राइविंग करते हैं तो ये सिरप ना लें, क्योंकि ये सिरप लेने पर आप अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाएंगे, कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जैसा मैंने आपको इसका साइड इफ़ेक्ट के बारे में बोला है, जैसा मैंने आपको बताया है इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, नींद आने जैसा लगना या उबासी जैसा महसूस होना, उबासी लगना जैसी समस्या होने पर आप अपना काम में कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे और मशीन में काम करने वाले या ड्राइविंग करने वालों के लिए ये एक समस्या हो सकती है। तो दोस्तों, ये तो था Choliv Syrup के बारे में जानकारी। अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।